कैपिटलाइजेशन, कैपिटलाइजेशन बड़ा आसान है ये मेथड। ये मिक्सचर है, किसका मिक्सचर है sir? Average profit super profit का। इसके अंदर दो तरीके से सवाल पूछे जा सकते हैं कैपिटलाइजेशन मेथड में। सर कौन कौन से दो तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं? नंबर वन, average profit के हिसाब से, ठीक है। नंबर दो, सुपर profit के हिसाब से। यानी आप goodwill बताइए और बेस मानना है आपको average profit, तब goodwill बताइए, और आप बेस मानिए सुपर profit को तब goodwill बताइए, दोनों चीजें हैं। <coughs> तो सर average profit के हिसाब से अगर बेस मानना है तो goodwill is equal to होगा average profit के अकॉर्डिंग कैपिटल माइनस में नॉर्मल कैपिटल, यानी सिंपल सी बात है एवरेज कैपिटल। समझ रहे हो बात को? सर एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे निकाला जाता है, जा सकता है? अभी तक हम एक घंटे में यही डिस्कस कर रहे थे। average profit के हिसाब से कैपिटल कैसे निकाला जाएगा? होगा average profit इनटू में हंड्रेड डिवाइडेड बाय रेट। अगर मैं आपको कहूँ कि आपकी हजार रुपए की कमाई हुई है और आपने दस प्रतिशत के हिसाब से हजार रुपए कमा लिए, तो आपने कितने पैसे लगाए होंगे? सिंपल सी बात है, लाख रुपए लगाए होंगे आपने। लाख नहीं, दस हजार, आ, कितने आएँगे देखो, इंटू में सौ डिवाइडेड बाय दस, तो आपने दस हजार रुपए लगाए होंगे, आपकी कमाई दस परसेंट यानी एक हजार हो गया हुआ। तो यानी आपने रेट को क्या करा, उल्टा कर दिया, तो ये इसके अकॉर्डिंग ये आ जाएगा। सर सुपर profit के हिसाब से क्या होगा sir? Goodwill, goodwill is equal to super profit into में hundred divided by rate, that's it. Sir super profit क्या होता है, समझाना है क्या आपको? average profit माइनस में क्या नॉर्मल profit आपको समझाना है कैसे निकालेंगे?
यानी एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड इनटू में रेट। यानी आपने अगर दोनों मेथड पुराने कर रखे हैं तो बस इसके अंदर आपको थोड़े से पॉइंट्स याद रखने हैं, बाकी सवाल दोनों हो जाएगा और दोनों से आंसर एग्जैक्टली सेम आता है। कभी-कभी चेंज आ जाता है जब कुछ क्वेश्चंस में कंडीशन एप्लीकेबल कर देता है, बाकी दोनों से आंसर क्या आता है, सेम आता है। कोई दिक्कत? ठीक है, तो <clears throat> हमें एक क्वेश्चन दे रखा है ये, तो capitalisation excess annual average profit distribution reasonable return capital employ yield कितना है हमारा टेन परसेंट। तो इसको हम कैपिटल, अब क्वेश्चन में ना बोला जाए कि कौन सा लगाना है, सुपर profit को बेस मानना है average profit, तो आपकी इच्छा है जो मर्जी मान लीजिए। मैं सिर्फ कैपिटल एम्प्लॉयड वाला एक सवाल करता हूँ, इसमें सिर्फ कैपिटल एम्प्लॉयड से बोला गया है और अमाउंट भी दे रखा है। मैं दोनों मेथड से करके दिखाऊंगा इसको, एवरेज वाले से भी और सुपर वाले से भी, ठीक है ना, दोनों से करके देखेंगे और आंसर आप चेक करिएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ये भी आपकी किताब का ही क्वेश्चन है और एग्जाम में आया हुआ है, देखना कौन से साल में आया हुआ है। और इस टाइप के क्वेश्चन ना दस नंबर का देखो, valuation of shares भी था आसान, दस नंबर का valuation of shares आ जाएगा, दस नंबर का ये आ जाएगा, बीस नंबर, जो कि आपका एक बहुत इजीली आप अचीव कर सकते हो। और वैसे आप फर्स्ट टाइम पेपर दोगे इसका, तो ये हम पास्ट एक्सपीरियंस के हिसाब से लेके चल रहे हैं, क्योंकि लाइफ में पहली बार सेकंड सेमेस्टर हो रहा है, आप पहले स्टूडेंट हो जो कि एनईपी में आए हो, तो क्या पैटर्न रहेगा, बाकी वो इसी पैटर्न पे रहेगा जो उन्होंने मार्किंग स्कीम दी है। बीस नंबर की यूनिट उन्होंने बोला है कि हम इसको बीस नंबर में रखेंगे, तो ठीक है, तीन चैप्टर है तो तीन चैप्टर बीस नंबर में तो यही बनने हैं। <coughs> देखिए क्या कहता है, फॉलोइंग इंफॉर्मेशन बैलेंस शीट का गिवन है और ये अगेन हमें कुछ लाइबिलिटी और कुछ एसेट्स नए पैटर्न पे दे दिया इसने। नाउ कहता है द कंपनी आपका स्टार्टेड ऑपरेशन 2012 में with the above situation paid up capital and profit के हिसाब से। तो कहता है सर profit कमाया इसने, अन profit, तो अलग अलग profit दे रहा है तेरह में, चौदह में और पंद्रह में, सोलह में और सत्रह में, अलग अलग सालों में अलग अलग profit है। और इनकम टैक्स है fifty percent has been payable on the these profit, इसी profit के ऊपर देना है, यानी profit हमारा कौन से लेते हैं, आफ्टर टैक्स लेते हैं, तो profit में से पहले ये माइनस कर देंगे। Dividend has been distributed from the profit, इसी profit से पहले हमें डिविडेंड भी, डिविडेंड कब दिया जाता है, हमें लास्ट में दिया जाता है, ठीक है ना। तो डिविडेंड नहीं देना क्योंकि हमें तो profit कमाना देखना है, अगर profit कमाने की बात करें तो डिविडेंड माइनस नहीं होगा। फर्स्ट थ्री ईयर, पहले थ्री ईयर में डिविडेंड कहता है क्या, the dividend has been distributed from the first three year ten percent, आपका टेन परसेंट होगा, और नेक्स्ट टू ईयर में फिफ्टीन परसेंट होगा end of the capital. Calculate under the capitalisation method, आपको goodwill बताना है कि क्या goodwill आएगा। अब मजे की बात देखो कि कहता है कि डिविडेंड फर्स्ट थ्री ईयर में दस परसेंट था और नेक्स्ट थ्री ईयर में कितना होगा, पंद्रह परसेंट। नेक्स्ट थ्री ईयर यानी एक्सपेक्टेड क्या है यहाँ पे? आपका पंद्रह परसेंट आपको लग रहा है कि एक्सपेक्टेड वाला है या फिर दस परसेंट? आपको याद होगा पिछले सवाल में उसने बोला था डिविडेंड हम बांट चुके हैं और एक में क्या कह रहा था पंद्रह परसेंट ऑफ फ्यूचर में लेंगे, तो एक्सपेक्टेबल रेट ऑफ रिटर्न क्या माना जाएगा? पंद्रह, क्योंकि हम डिविडेंड इतना देंगे, ठीक है ना। जब सवाल में नहीं दे रखा, बाकी अगर रेट निकालने का कोई ऑप्शन होगा तो रेट भी हम निकाल लेंगे, और कुछ तो सवाल में नहीं गिवन। तो <coughs> कैपिटलाइजेशन मेथड में कुछ नहीं बोला। सबसे पहले आप average profit निकाल लीजिए, चाहिए ही चाहिए होगा average profit. तो average profit के लिए आपको हर साल का क्या दे रखा है हमारा, आ, पहले साल का profit क्या दे रखा है? छह लाख प्लस सात लाख पचास हजार प्लस आठ लाख प्लस आठ पचास प्लस, अरे यार आप लोगों को पढ़ना तक बोलना तक नहीं आता, बताओ क्या करोगे लाइफ में। आ, पहला था हमारा कितना, छह लाख, सात लाख पचास हजार, फिर आठ लाख पचास हजार प्लस नौ लाख पचास हजार। इन सभी को प्लस करके डिवाइड कर देंगे एक दो तीन चार पाँच से। क्लियर है? डिवाइड करिए पाँच से। भाई कैलकुलेटर फिर नहीं ला रहे, कितने आ गए? आठ लाख रुपए आ गए। अभी टैक्स माइनस नहीं किया, इसमें से माइनस कर देंगे टैक्स, लेस कर दोगे टैक्स, कितने परसेंट है? फिफ्टी, यानी चार लाख। तो ना आपका एक्चुअल average profit क्या आएगा? average profit आ गया। नहीं, अब आपको नॉर्मल profit निकालना पड़ेगा, और नॉर्मल profit निकालने के लिए आपको कैपिटल एम्प्लॉयड चाहिए, ठीक है। और नॉर्मल profit निकालने के लिए आपको कैपिटल एम्प्लॉयड चाहिए, कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लेते हैं। Capital employed, total assets, total assets कितने हैं? अड़तालीस लाख। माइनस करते जाते हैं जो जो चीजें हमने माइनस करने का बोला था। लेस goodwill है क्या क्वेश्चन में? ढाई लाख।
इसके बाद goodwill के बाद हमारा इन्वेस्टमेंट है क्या क्वेश्चन में? नहीं है। इसके बाद इंटेंजिबल कोई ऐसा एसेट्स है क्या? नहीं दे रखा, जो कि फिक्टिशियस एसेट, सॉरी इंटेंजिबल बोल रहा हूँ, फिक्टिशियस एसेट्स कुछ भी नहीं है। यानी सर क्या क्या दे रखा था? बिल्डिंग ठीक है sir, plant and machinery net depreciation के बाद है, goodwill तो जाएगा ही जाएगा, इन्वेंट्री भी जाएगा, ट्रेड रिसीवेबल डेटर भी जाएगा। माइनस कर देते हैं एक्सटर्नल लाइबिलिटी, एक्सटर्नल लाइबिलिटी में ये दोनों पॉइंट आ जाएंगे, ठीक है, दोनों पॉइंट में क्या आ जाएगा, लेस कर देते हैं आउटसाइडर लाइबिलिटी। सर क्या क्या लोगे आउटसाइडर लाइबिलिटी में? चार लाख, वो तो है ही नहीं लॉन्ग टर्म बोरोइंग, चार अस्सी प्लस प्लस सत्रह लाख, और भी देख लो कुछ तो नहीं बचा, अट्ठाईस lakh, that is capital employed, इसको एवरेज करना पड़ेगा, तो एवरेज करने के लिए क्या रहेगा, अट्ठाईस लाख, और ये क्लोजिंग होगा, माइनस कर देंगे वन बाई टू ऑफ, तो क्या आ जाएगा, पहले यहां तक देखिए, क्या नॉर्मल profit निकाल सकते हैं? आपको दो रेट था, पास्ट थ्री ईयर फ्यूचर, हम अजम्पशन लेंगे कि फ्यूचर नेक्स्ट ईयर में देंगे तो हमारा नॉर्मल profit भी आ जाएगा यहाँ, नॉर्मल profit चार लाख, तीन लाख आ रहा है, पंद्रह ही निकाला है ना, पंद्रह बारह है, ती थ्री नाइन्टी सेवन, मेरा गलत कैसे आ रहा था, कोई दिक्कत है यहाँ तक? और दो तरीके थे, एक तो सुपर profit के हिसाब से निकाल लो और एक average profit को बेस मान के। सुपर profit तो आपको समझ में आ गया होगा, समझ में आ रहा है? तो अगर हम इसमें से और डिवाइडेड बाय कितना आएगा, थ्री नाइन्टी सेवन, डिविजुअल बाय क्या रेट था, पंद्रह छियासठ। और अगर हम एवरेज रेट लेते हैं ओके, यहाँ कैपिटलाइजेशन रेट दिया ही नहीं, यहाँ कैपिटलाइजेशन रेट नहीं दिया इन्होंने, है ना। तो चार लाख डिवाइडेड बाय पंद्रह बाईस छब्बीस। एक बार देखना रेट कहीं मिसिंग तो नहीं है इसमें, क्योंकि कैपिटलाइजेशन रेट नहीं है, ये वाला गलत अजम्पशन लिया है। देखिए रेट आठ लाख भूमि चार लाख, ठीक है, है क्वेश्चन बुक में। रेट देखिए क्या गिवन है, दिखाइए कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं हम, अट्ठाईस पचास ना, चार लाख ये भी है, उन्होंने बारह परसेंट, बारह परसेंट क्वेश्चन में गिवन था, पंद्रह और दस है, दस, अच्छा ठीक है, अब देखिए एक पॉइंट और देख लेते हैं। आपको यहाँ पे average profit जो था, रेट ऑफ रिटर्न नहीं गिवन, रेट ऑफ रिटर्न जो क्वेश्चन में था नॉट गिवन था, लेकिन आपको कहता है डिविडेंड हम पहले तीन साल, पहले तीन साल जो देंगे वो दस दस परसेंट देंगे, उसके बाद पंद्रह पंद्रह परसेंट दो साल देंगे। तो पहले तीन साल दस परसेंट, फिर दस परसेंट, फिर दस परसेंट। नेक्स्ट टू ईयर में कितने देंगे? अगर हम इन रेट का हर साल हम डिविडेंड दे रहे हैं तो एक एवरेज रेट निकाल लें, तो कितने से डिवाइड कर दें हम इसको, तो क्या आ जाएगा? यानी हमारा रेट ये एक एवरेज रेट आ गया बारह परसेंट। और आप इसको यहाँ पे एवरेज रेट ये भी कर सकते थे, चाहते तो इसे पंद्रह अजम्पशन लीजिए, पंद्रह ले नहीं सकते क्योंकि मुझे लगा फ्यूचर में पे करेगा, लेकिन हमारे पांच साल के profit है तो इन profit की बात कर रहा है कि तीन सालों में दस परसेंट देंगे और दो सालों में पंद्रह देंगे। अगर कहता ना नेक्स्ट हम फिफ्टीन परसेंट पेमेंट करेंगे एक्सपेक्टेड है तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं था। तो अब जो हमारा यहाँ पे, यहाँ पे देखा जाए तो नॉर्मल रेट क्या आएगा sir, normal profit, sorry normal profit क्या आएगा, छब्बीस लाख पचास हजार का कितने परसेंट निकालिए, क्या आता है, कितने, थ्री वन एट। सर अब स-, हमारे पास goodwill निकालने के दो पैटर्न है, कहाँ गया सर, दो पैटर्न है, या तो average profit को बेस मानिए सुपर, तो सुपर वाला बेस मान लेते हैं हम क्योंकि सुपर फटाफट निकल रहा है। इन टू में क्या कर देंगे, हंड्रेड डिवाइडेड बाय रेट, तो सुपर वाले को बेस माने अगर हम, तो सुपर वाले को बेस मानते तो सुपर profit क्या होगा सर, सुपर profit होगा हमारा चार लाख माइनस में three one eight, that is eighty two thousand. ये आ गया सुपर, रेट को रिवर्स कर देंगे, यानी goodwill क्या होगा, यहां लिख दूं goodwill या दिक्कत हो जाएगी, चलो ऊपर ले जाते हैं थोड़ा समझाने के लिए यहां लिख देते हैं। goodwill क्या होगा, एटी टू थाउजेंड इंटू में हंड्रेड डिवाइडेड बाय, तो ये आ गया हमारा सिक्सटी थ्री दो चार, हाँ बुक में देखो क्या आ रहा है, फोर्टी एट क्यों आ रहा है ये, सिक्सटी एट है फोर्टी एट है, नहीं तो उल्टा ही करा है, हंड्रेड बाई ट्वेल्व। दिखाओ एक बार। नहीं वो तो कैपिटल निकाला है। चलो <coughs> यानी ये हमने किसको बेस मान लिया? अब एक बेस मान रहे थे average profit को। average profit को बेस मानने के बाद क्या आएगा? Goodwill. Goodwill is equal to average profit के हिसाब से कैपिटल माइनस में जो आपका क्या है, कैपिटल एम्प्लॉयड। average profit के हिसाब से कैपिटल कैसे निकालेंगे? चार लाख में इंटू में हंड्रेड डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। नॉर्मल अलग आता नहीं है, यहाँ पे अलग आ रहा है, कोई बात नहीं। ये आ गया हमारा तीन तीन पाँच दो चार छः एक सात पाँच छः सात, ठीक है। माइनस कर देंगे, कितना था? छब्बीस लाख, छब्बीस लाख पचास हजार। हाँ इन्होंने एवरेज नहीं निकाला ना, डायरेक्ट किया ना, नहीं चलो आप आंसर ये करेक्ट करना, ठीक है। अड़सठ तैंतीस तैंतीस, ये आंसर करेक्ट कर लेना। बुक के अंदर आंसर देखोगे तो क्या कर रखा है, वही मैं देख रहा था, उन्होंने एवरेज नहीं निकाला, उन्होंने कहाँ से कर दिया सीधा अट्ठाईस लाख पचास हजार से। आप एवरेज निकाल के करिएगा हर बार, हम सिस्टमेटिक सिमेट्रिक फॉलो करके चलेंगे, कहीं एवरेज कहीं ऐसे नहीं, सब जगह एवरेज लेके चलेंगे, ठीक है, क्लियर है।